Hello everyone, welcome to my channel TinyTots. Do like, share and subscribe to my channel and also hit the bell icon for more notification updates. So so, आज का जो हमारा वीडियो है वो है writing ए टू जेड। बच्चों को जो है इजीली घर पे हम ए टू जेड कैसे सिखा सकते हैं, इसका जो है पार्ट टू है। सो, अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दी हुई है, आप काइंडली जाकर वो पहले देख ले, क्योंकि ये और वो वीडियो जो है एक कंटिन्यूएशन है फर्स्ट पार्ट का। So let's get started. So uh, मैंने फर्स्ट uh, वीडियो में जो है फोर uh, स्टेप्स बताए हैं। सो uh, आज के इस वीडियो में हम स्टेप फाइव से स्टार्ट करेंगे। सो स्टेप फाइव आपको क्या करवाना है, बच्चों को जो है इंट्रोड्यूस कराने हैं स्लांट लाइंस। अप स्लांट जैसे आप देख सकते हैं ये अप जा रही है टूवर्ड्स अप, सो इसीलिए up slant and then down slant. ये टू स्लांट्स आपको जो है बच्चों को इंट्रोड्यूस करवानी चाहिए, क्योंकि ये टू स्लांट से बहुत सारे जो है अल्फ़ाबेट्स फॉर्म होते हैं। सो, इसकी आपको अच्छे से बच्चों को प्रैक्टिस देनी है। थ्री टू फोर डेज जो है आपको ये कंटिन्यू बच्चों को करवाना है जब तक उनका कॉन्सेप्ट जो है क्लियर ना हो जाए। So moving on to step six. So this is the step six. Step six में आपको करना क्या है, बच्चों को जब आप स्लांट लाइन इंट्रोड्यूस करवा चुके हैं एंड उन्हें जब पता है कि स्लांट लाइन्स हमें कैसे ड्रॉ करनी है, तो आपको जो वेरी नेक्स्ट थिंग वो करना है वो है स्लांट लाइन रिलेटेड जो अल्फ़ाबेट्स है वो इंट्रोड्यूस करवाने चाहिए आपको बच्चे को। एंड then uh, ये टोटल नाइन अल्फ़ाबेट्स है जो स्लांट लाइन से फॉर्म होते हैं। देखिए आप जैसे A K V W X Y Z M N, जैसे ए में आप देख सकते हैं for example up slant, then down slant and then sleeping line. Again in K हम देख सकते हैं standing line, up slant, down slant, then again down slant, up slant. So इस तरीके के जो नाइन अल्फ़ाबेट्स है वो स्लांट लाइंस के थ्रू फॉर्म होते हैं। सो, इसकी भी जो है हमें बच्चों को अच्छे से प्रैक्टिस करवानी चाहिए। जब आपकी स्लांट लाइंस बच्चों की क्लियर हो जाएगी ना, तो ये जो अल्फ़ाबेट फॉर्मेशन है वो भी ईजिली हो जाएगा। स्टार्टिंग में वो प्रॉपर नहीं कर पाएंगे, बट जैसे वो प्रैक्टिस करते रहेंगे तो इस, इस तरीके के जो है प्रॉपर अल्फ़ाबेट्स वो फॉर्म कर पाएंगे। So moving on to step seven. So step seven is introduction to curves. जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने फोर कर्व्स बनाए हुए हैं। uh, ये है left curve, right curve, up curve and down curve. अब बच्चे usually up curve and down curve में कंफ्यूज नहीं होते हैं, वो ये कर लेते हैं, सीख लेते हैं। बट जो ये सी सी जैसे दिखता है, ये लेफ्ट कर्व एंड then ये राइट कर्व जो है, इसमें बोथ कर्व्स में वो जो है कंफ्यूज हो जाते हैं। सो, जो मैंने एक ट्रिक सिंपल सी यूज़ की थी फैसल के साथ वो है, मैंने उससे ये वाला कर्व जो है एज अ सी इंट्रोड्यूस करवाया था एंड this curve को मैंने उसे राइट कर्व से इंट्रोड्यूस कराया था ताकि वो कंफ्यूज ना हो जाए। सो, आप भी ये ट्रिक यूज़ कर सकते हैं। Moving on to step eight.
सो स्टेप एट में आपको करना क्या है, जो कर्व से फॉर्म होने वाले जो अल्फ़ाबेट्स है वो बच्चों को इंट्रोड्यूस करवा देनी चाहिए आपको। जैसे आप देख सकते हैं टोटल यहाँ पर दिए हुए हैं nine alphabets B C D P S R G J U. So ये जो सारे नाइन अल्फ़ाबेट्स ये जो है कर्व से फॉर्म होते हैं। जैसे आप देख सकते हैं C then B standing line right curve. So इस तरीके के नाइन अल्फ़ाबेट्स कर्व से फॉर्म होते हैं। सो, इसकी भी आपको अगेन बच्चों को अच्छे से प्रैक्टिस देनी होगी थ्री टू फोर डेज ताकि उनका जो है कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। So moving on to step nine. So this is step nine, this is the last step. So आपको लास्ट जो है इंट्रोड्यूस करवाने चाहिए बच्चों को सर्कल्स। टू कर्व्स को अगर हम मिलाते हैं तो सर्कल फॉर्म होता है। सो, अब सर्कल uh, इंट्रोड्यूस करवाने के बाद हमें जो है सर्कल uh, से फॉर्म होने वाले अल्फ़ाबेट्स बच्चों को इंट्रोड्यूस करवाने चाहिए, जैसे ओ एंड क्यू। सो इस लास्ट स्टेप के बाद आपकी जो है ए टू जेड की जर्नी जो है कंप्लीट हो जाएगी। सो जस्ट मैं आपको एक ग्लिम्स बताती हूँ कि हमने जो है स्ट्रोक से पैटर्न से बच्चों को ट्वेंटी सिक्स अल्फ़ाबेट्स कैसे सिखाए। सो, जैसे आपको पता ही है टोटल अल्फ़ाबेट्स जो होते हैं वो है twenty six. So sleeping line and standing line जब हमने बच्चों को प्रैक्टिस करवाई तो उससे बच्चे जो है सिक्स अल्फ़ाबेट्स सीख गए। देन स्लांट लाइन के थ्रू नाइन अल्फ़ाबेट्स वो uh, लिखना सीख जाएंगे। कर्व्स के through again nine alphabets and circle के थ्रू टू अल्फ़ाबेट्स। सो इस तरीके से टोटल ट्वेंटी सिक्स अल्फ़ाबेट्स बच्चा जो है ईजीली सीख जाएगा लिखना। So pandemic is still going on, हमें जो है बच्चों को घर पर ही जो है बच्चों को लिखना सिखाना है। सो हैव पेशेंस एंड बच्चों को जो है प्रैक्टिस करने का ही है बार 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 बार, क्योंकि practice makes perfect. Hope this knowledge helps, hope this video helps. Give a thumbs up. Bye bye, take care and subscribe to my channel.